स्वागत है बहनों हमारे चैनल पर। सभी को नमस्कार के साथ में मैं आज आपको इस वीडियो में लेकर आई हूँ दुबडी सांते या दुबडी सप्तमी की कहानी और उसको सुनने की विधि और मनाने की, पूजने की विधि। यह त्योहार भादों सुदी साते को आता है। इस दिन दुबड़ी की पूजा करनी चाहिए। एक पट्टे पर दुबड़ी, कुछ बच्चों की मूर्ति, सर्पों की मूर्ति, एक मटका और औरत का चित्र मिट्टी से बना लेवें। उसको चावल, जल, दूध, रोली, आटा, घी, चीनी मिलाकर लोई बनाकर उनसे पूजें। दक्षिणा चढ़ावें और भीगा हुआ बाजरा चढ़ावें। मोठ बाजरे का बायना निकालकर सासू जी को पाए लगकर देवें। फिर दुबड़ी की कहानी, दुबडी सांते की कहानी सुने। इस दिन ठंडा खाना खाना चाहिए। इस साल यदि किसी लड़के का विवाह हुआ हो तो उसे उजमन करना चाहिए। उजमन में मोठ बाजरे की तेरह कुंडी एक थाली में लेकर एक रुपया व एक साड़ी रखकर हाथ फेरकर अपनी सासू जी को पाए लगकर दे देवें। अब शुरू करते हैं दुबडी सांते की कहानी। एक साहूकार था, उसके सात बेटे थे। जब वह अपने किसी बेटे का विवाह करता तो उसी समय उसका बेटा मर जाता था। इस प्रकार उसके छह बेटे मर चुके थे। सबसे छोटा बेटा बाकी था। एक दिन की बात है कि छोटे बेटे के विवाह की बात चली, शादी तय हो गई, रिश्तेदारों के न्योते भी भेज दिए गए। जब इस लड़के की बुआ आ रही थी तो उसे रास्ते में एक बुढ़िया मिली। वह चक्की से आटा पीस रही थी। वहां लड़के की बुआ बैठ गई और बुढ़िया के पाए लगी और बातें करने लगी। बुढ़िया बोली, बेटी तू कहाँ जा रही है? तब उसने सब हाल कह सुनाया। बुढ़िया बोली, वह तो घर से निकलने पर ही दरवाजे से दबकर मर जाएगा। अगर वहां से बच गया तो रास्ते में जहां बारात रुकेगी वहां पेड़ गिर जाएगा। अगर वहां से भी बच गया तो ससुराल में दरवाजा गिरकर दबकर मर जाएगा, और अगर वहां भी नहीं मरा तो सातवीं भंवर पर सर्प काट लेगा और वह मर जाएगा। यह बात सुनकर लड़के की बुआ कहने लगी, माँ बचने का कोई उपाय है क्या? तब बुढ़िया बोली, है तो सही, परंतु बहुत कठिन है। सुन, उस लड़के को पीछे की दीवार फोड़कर निकालना, रास्ते में पेड़ के नीचे बारात ना रुकने देना, ससुराल में भी पीछे का दरवाजे से लेकर जाना और भावरों पर यानी कि फेरों पर एक कटोरा दूध का भरकर रख देना और एक तांत का फांसा बनाकर रख देना। जब वहां सांप आवे तो दूध पिलाकर बांध देना और फिर सांपिन आवेगी तो वह सांप को मांगेगी, तब तुम उससे अपने छह भतीजों को मांग लेना, वह उन्हें जीवित कर देगी। साथ में इस बात को किसी को सुनाना मत, नहीं तो सुनाने वाले और सुनने वाले दोनों की मृत्यु हो जाएगी और वह लड़का भी नहीं बच सकता है। यह कहकर बुढ़िया जाने लगी और नाम पूछने पर उसने बताया, बोली कि मेरा नाम दुबड़ी है।
यह सुनकर बुआ घर आई। अब बारात जाने लगी, तब वह रास्ता रोककर खड़ी हो गई और कहने लगी कि पीछे के दरवाजे से बनाकर ले जाओ। जब पीछे के दरवाजे से लड़का निकला तो घर का पुराना दरवाज़ा, आगे का दरवाज़ा जो था वो गिर गया। तब सब कहने लगे, बुआ ने तो अच्छा किया। जब बारात चलने लगी तो बुआ भी जाने को बोली। सबने मना किया कि औरत बारात में नहीं जाती हैं, पर वह नहीं मानी और बारात के साथ साथ चल दी। रास्ते में जब बारात पेड़ के नीचे रुकने लगी तो उसने मना किया और दूल्हा को वहाँ न बैठाकर धूप में बैठाया। दूल्हा के बैठते ही पेड़ गिर गया। इस बात को देखकर सभी बुआ की बड़ाई करने लगे। जब बारात वहाँ से निकलकर ससुराल में पहुँची तो वहाँ भी पीछे के दरवाजे से जाने को कहा और उसकी बात सबने मान ली। पीछे के दरवाजे से जैसे ही लड़का घर में घुसा, दरवाज़ा गिर गया। तब सब कहने लगे कि ये सब बातें बुआ को किस प्रकार पता चली। जब भावरें पड़ने लगी तो उसने एक कटोरा कच्चा दूध मंगाया और तांत का फांसा बनाकर रख दिया। जब सातवीं भावर पड़ने लगी तभी सर्प आया और बुआ ने सर्प के सामने दूध का कटोरा रख दिया। दूध पीते ही, पीते समय सांप को उसने तांत से बाँध दिया। तब बाद में सांपिन आई और उसने अपने सांप को मांगा। तब लड़की की बुआ ने अपने छह भतीजे मांग लिए। सांपिन ने उसके छहों भतीजे जीवित कर दिए और बदले में सांप को लेकर चली गई। इस प्रकार उसने, उस बुआ को सातों भतीजे मिल गए। बारात घर वापस आई। तब लड़के की बुआ ने सप्तमी के दिन दुबड़ी की पूजा कराई और इसी को हम दुबडी सांते कहते हैं। हे दुबड़ी मैया, जैसे तूने बुआ के सातों भतीजे दिए, वैसे सबको देना, हमको भी देना। जय दुबड़ी माता की जय।